Join Forum IAS Academy, trusted by hundreds of toppers, including IAS Rank 1 Shruti Sharma.
Hello everyone, welcome back to Cut the Crap initiative by Forum IAS. Cut the Crap initiative में डेली हम एक टॉपिक लेते हैं currentaffairs का, जो मेंस 2023 के लिए इंपॉर्टेंट है, उसका अच्छे से एनालिसिस करते हैं और उसका हैंड रिटन कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जाता है। कंटेंट बिल्कुल सिनॉप्टिकल फॉर्म में होता है, अननेसेसरी पॉइंट्स उसमें नहीं होता है और इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, लिंक दिया हुआ है forum learning Hindi Telegram channel का, उस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और डेली बेसिस पे इस कंटेंट को डाउनलोड करके रख लें अपने रिवीजन के लिए। आज जो कट द क्रैप इनिशिएटिव में जो टॉपिक लिया है मैंने डिस्कशन के लिए वो है Foreign Trade Policy. गवर्नमेंट ने कल 31 मार्च को न्यू Foreign Trade Policy 2023 अनाउंस किया। फिर अगर हम डोमेस्टिक सिनेरियो की बात करें तो गवर्नमेंट ने Foreign Trade Policy जो गवर्नमेंट लाई थी 2015 में, गवर्नमेंट का टारगेट ये था कि बाय द ईयर 2020 हम जो एक्सपोर्ट अचीव करें वो अचीव करें एक ट्रिलियन डॉलर का, ठीक है। लेकिन जो रिसेंट डाटा है 2023 के लिए फाइनेंशियल ईयर, अभी तक हम सिर्फ 760 बिलियन डॉलर ही एक्सपोर्ट में टारगेट अपना अचीव कर पाए हैं। सिर्फ 760 बिलियन डॉलर का हमारा एक्सपोर्ट रहा है फाइनेंशियल 2023 में। तो इसको ध्यान में रखते हुए, अच्छा दूसरी बात यह भी थी कि Foreign Trade Policy जो इंप्लीमेंट की गई थी पिछले 7 सालों में, उसमें कुछ चैलेंजेस भी आए थे, उनको भी एकोमोडेट करना था, कुछ उसमें चेंजेस करने थे और एक पॉलिसी कंटिन्यूटी रहे, जो एक्सपोर्टर्स उनके बीच में क्लैरिटी रहे, उसको ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है न्यू Foreign Trade Policy 2023, ठीक है। इसके मेजर हाईलाइट्स क्या हैं, जो मेजर अप्रोच है इसमें कि द गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट ऑफ इंसेंटिव के बजाय अब टैक्स रिमिशंस देगी, ठीक है। इनके बारे में हम देखेंगे कि आगे डिटेल में क्या-क्या इस प्रोविजंस हैं इसमें। ग्रेटर ट्रेड फैसिलिटेशन और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, ऑटोमेशन का इस्तेमाल करके, ठीक है। एक्सपोर्ट प्रमोशन, कई सारे तरीके गवर्नमेंट ने अपना एक्सपोर्ट प्रमोशन को लेके। फिर focus on emerging areas, emerging areas क्या हो सकते हैं, green technologies, e commerce, e commerce पे गवर्नमेंट का बहुत बड़ा फोकस है। तो जो पहला हाईलाइट है इस पॉलिसी का वो है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। जितने भी कंप्लायंसेस हैं, जितने भी पेपर फाइलिंग्स हैं, उनको हटा के अब सब ऑटोमेटिक कर दिया गया है, अब ई फाइलिंग सारी चीजें होंगी। तो एक गवर्नमेंट की दो स्कीम से जो एक्सपोर्ट को लेके, अगर आपको पता हो कि एडवांस, एडवांस ऑथराइजेशन स्कीम, ठीक है। जो दूसरा स्कीम है, इंपॉर्टेंट स्कीम है, वो export promotion of promotion of capital goods scheme. इन दोनों में, इन दोनों को लेके जैसे कि export promotion of capital goods scheme है, इसमें क्या होता है कि अगर कोई भी कोई भी इंडस्ट्री है, कोई मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी है, अगर अपने अपने मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी में वो कुछ कैपिटल गुड्स इंपोर्ट करती है, मीन्स कि अपना मैन्युफैक्चरिंग बढ़ाने के लिए, अपनी कैपेसिटी बढ़ाने के लिए अगर कोई वो कैपिटल गुड्स गुड्स इंपोर्ट करती है तो उस पर कस्टम्स ड्यूटी नहीं लगेगा, कस्टम ड्यूटी बिल्कुल जीरो लगेगा। लेकिन जितना वो ड्यूटी सेव करेंगे उसका छह गुना उनको अगले छह साल में ज्यादा एक्सपोर्ट करना होता है, मीन्स उनके ऊपर एक एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन होता है। तो इन सब जो चीजें होती हैं, जो कस्टम ड्यूटी जीरो होना है, कितना उन्होंने एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन उनका है, कितना उन्होंने अचीव किया है, ये सब सारे जो फाइलिंग्स थी ये सब अब ई फाइलिंग्स होंगी और ऑटोमेशन ऑटोमेशन बेस्ड होंगी, ठीक है। और दूसरी बात ये भी है, एक यूज किया जाता है ई सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन, जो प्रोडक्ट का जो ओरिजिन है वो कहाँ का है। अगर इंडिया से कोई प्रोडक्ट एक्सपोर्ट किया जा रहा है तो क्या वो चाइना से एज ए इंटरमीडिएट प्रोडक्ट लाया गया था, एज ए रॉ मटेरियल लाया गया था, इसको एक्सपोर्ट किया जा रहा है। तो पहले ये सब ऑफिस में जाना पड़ता था या फिर जो ऑफिसर्स है वो करते थे, लेकिन अब सेल्फ सर्टिफिकेशन हो सकता है कि सेल्फ जो एक्सपोर्टर वो खुद सर्टिफाई कर सकता है कि इस प्रोडक्ट का ओरिजिन कहाँ है, ठीक है। तो जो जो प्रोसीजर्स हैं उनको सिंप्लीफाई कर दिया जाए कि, कि एक ओवरऑल जो बिजनेस का माहौल है वो इंप्रूव हो। फिर हम बात करें कि गवर्नमेंट ने क्या तरीके अपनाए है एक्सपोर्ट को प्रमोट करने का। एक एक इनिशिएटिव जो इस बार लिया गया है, जो बाकी सारी कंट्रीज में था, इंडिया में नहीं था, मर्केंटिंग ट्रेड का, ठीक है। मर्केंटिंग ट्रेड का मतलब क्या होता है कि अगर इंडिया का कोई बिजनेसमैन है, वो क्या कर रहा है कि चाइना से कोई प्रोडक्ट उठा रहा है और अफ्रीका में उसको बेच रहा है। ऐसा इंडिया में अभी तक कोई प्रोविजन नहीं था, लेकिन ऐसा प्रोविजन आ गया है कि अगर इंडिया कोई कोई ट्रेडर है, कंट्री ए से कंट्री बी में प्रोडक्ट को बेच रहा है और इंडियन सोर्स को वो वो जो गुड्स है, वो जो गुड है वो टच नहीं कर रहा है, तो वो अब अलाउ किया गया है इंडिया में कि इंडिया में बैठ के कोई ऐसा ट्रेड कर सकता है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट रिफॉर्म इंडिया में, इंडिया के एक्सपोर्ट मार्केट में लाया गया है इसको, ठीक है। फिर बात यह है कि रूपी में सेटलमेंट, इंडियन एक्सपोर्टर्स को इंकरेज किया जा रहा है आपकी, आप जो ट्रेड कर रहे हैं, जो एक्सपोर्ट कर रहे हैं, उसको रूपी में सेटल करें। आपको बता दें कि इंडियन गवर्नमेंट पिछले एक साल से कुछ ज्यादा ही एक्टिव है कि जो इंडिया के जो ट्रेड सेटलमेंट्स हैं वो रूपी में हो, डॉलर में ना हो, ठीक है। इससे क्या होगा कि जो फॉरेक्स रिजर्व्स है हमारे, उस पर प्रेशर कम होगा, क्योंकि जो ट्रांजेक्शन होगा वो रूपी में होगा। इसी को ध्यान में रखते हुए आरबीआई ने अलाउ किया है special special rupee vostro account.
ठीक है, वोस्ट्रो अकाउंट। इसमें क्या होगा कि जो, जो कोई फॉरेन कंट्री है, फॉर एग्जांपल अगर रशिया के साथ हम रुपी में ट्रेड कर रहे हैं तो इंडिया के कुछ पर्टिकुलर डेजिग्नेटेड बैंक्स में रशिया अपना अकाउंट खोलेगा, वोस्ट्रो अकाउंट, और जो भी इंडिया के एक्सपोर्टर्स हैं जो रशिया में एक्सपोर्ट कर रहे हैं उनका जो जो ट्रांजेक्शन होगा, जो उनको पैसा दिया जाएगा वो उसी अकाउंट से दिया जाएगा, और इसमें जो ट्रांजेक्शन होगा सब रुपी में होगा। ठीक है, तो रुपी का रुपी में ट्रांजेक्शन होगा तो उसके काफी सारे बेनिफिट्स हैं इंडियन इकोनॉमी के लिए। ठीक है, इनफैक्ट रुपी का इंटरनेशनलाइजेशन होगा तो उसका एक अलग डिबेट है, अलग उसका उसका एडवांटेजेस काफी ज्यादा है, उसके कुछ चैलेंजेस भी हैं, उस पर मैंने एक डिस्कशन भी अलग से बनाया है। कहने का मतलब यह है कि गवर्नमेंट ट्रेड प्रमोट कर रही है कि इंटरनेशनल ट्रेड को अब रुपी में सेटल किया जाए। फिर बात है towns of export excellence. Towns of export excellence क्या होते हैं कि कुछ पर्टिकुलर टाउन्स हैं, हालांकि स्कीम पहले भी रहा है लेकिन गवर्नमेंट ने कुछ टाउन्स को ऐड किया है इसमें। तो टाउन्स ऑफ एक्सपोर्ट एक्सेलेंस क्या होते हैं कि कोई पर्टिकुलर टाउन है, उसका कुछ एक्सपर्टीज है, फॉर एग्जांपल कोई हैंडीक्राफ्ट है, कहीं ग्लास इंडस्ट्री है, कहीं इत्र की इंडस्ट्री है, ठीक है, तो इस तरह से जिस टाउन का जो एक्सपर्टीज है उसको एक से एक्सपोर्ट हब डेवलप किया जाए कंसोलिडेटेड मैनर में, उसको कुछ इंसेंटिवाइज किया जाए, वहां के जो वहां के जो प्रोड्यूसर्स हैं उनकी ट्रेनिंग की जाए, कैपेसिटी बिल्डिंग की जाए। तो आइडेंटिफाई ये गया है कि जो कुछ शहरों को आइडेंटिफाई और किया गया, वो जो शहर हैं मुरादाबाद है, फरीदाबाद है, वाराणसी है, मिर्जापुर है, तो इन शहरों का अपना अपना अलग अलग एक्सपर्टीज है और वहां के उन प्रोडक्ट्स को प्रमोट किया जाएगा एक्सपोर्ट मार्केट में। ठीक है, तो ये थी बात एक्सपोर्ट प्रमोशन इनिशिएटिव्स के बारे में। फिर बात है डिस्ट्रिक्ट्स एज एक्सपोर्ट हब्स। देखिए गवर्नमेंट अभी तक जो स्टेक होल्डर्स थे एक्सपोर्ट में वो सेंट्रल गवर्नमेंट सबसे बड़ी स्टेक होल्डर थी, फिर स्टेट गवर्नमेंट्स थे। अब फोकस किया जाए डिस्ट्रिक्ट्स पे, क्योंकि आप देखें कि इंडिया में अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स का अलग अलग स्पेशलाइजेशन है। तो आप बनारस में जाए उसका अलग स्पेशलाइजेशन है, आप तमाम यूपी के शहरों में चले जाए, साउथ इंडियन शहरों में चले जाए तो कहीं हैंडीक्राफ्ट में है, कहीं टेक्सटाइल में है, कहीं ग्लास इंडस्ट्री में है। तो हर डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अब गवर्नमेंट जाके वहाँ के एक्सपोर्ट पोटेंशियल को आइडेंटिफाई करके जो वहाँ के प्रोड्यूसर्स हैं, जो एमएसएमईज हैं, आर्टिसंस हैं, वीवर्स हैं, उनका कैपेसिटी बिल्डिंग करना, उस, उनको एक्सपोर्ट मार्केट से जोड़ना, सब सारी चीजें गवर्नमेंट अब करने जा रही है। एक उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताऊं कि यूपी गवर्नमेंट ने एक स्कीम शुरू किया था one district one product programme की एक डिस्ट्रिक्ट का एक प्रोडक्ट आइडेंटिफाई करके वहां से उस प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट मार्केट में लाया जाए। उसी से इंस्पायर होकर इस स्कीम में डिस्ट्रिक्ट को एक्सपोर्ट हब डेवलप करने की बात की गई है। यहाँ पे क्या किया जाएगा, कहने का मतलब यह है कि यहाँ पे एक डिसेंट्रलाइज अप्रोच है गवर्नमेंट का। दूसरी बात यह है कि हर डिस्ट्रिक्ट के लिए एक district export export action plan develop किया जाएगा। मीन्स कि उसका क्या पोटेंशियल है, कैसे वहां पे जो वहां के प्रोड्यूसर्स हैं उनका कैसे कैपेसिटी बिल्डिंग किया जाए। यही नहीं, यहाँ पे जो लॉजिस्टिकल ज़रूरतें हैं उनको भी फुलफिल किया जाएगा कि कनेक्टिविटी वगैरह का, ठीक है। तो एक्सपोर्ट एक्शन प्लान डेवलप किया जाएगा, कनेक्टिविटी इंप्रूव की जाएगी, कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी। तो प्रॉपर एक जो एक्सपोर्ट प्रमोशन है, जो एक्सपोर्ट डेवलपमेंट है, गवर्नमेंट उसको अब डिसेंट्रलाइज लेवल तक ले गई है, ठीक है। जो नेक्स्ट हाईलाइट है स्टेट पॉलिसी का, वो है ई कॉमर्स एक्सपोर्ट्स का। गवर्नमेंट ने जब 2015 में Foreign Trade Policy आया था, उस समय ई कॉमर्स का अभी शुरू ही हुआ था, उतना बड़ा मार्केट नहीं था ई कॉमर्स का, लेकिन ई कॉमर्स के थ्रू जो इंडिया में प्रोड्यूसर्स हैं पर्टिकुलर गुड्स के, उनको बाहर तक ले जाने की गवर्नमेंट ने बात की है। यही नहीं, गवर्नमेंट ने जो पोस्ट ऑफिसेज हैं उनको भी इन्वॉल्व कर रही है through hub and spoke model. अब देखिए कैसे होगा, यहाँ पे डाक निर्यात फैसिलिटेशन की बात की गई है। फॉर एग्जाम्पल कि देश भर में इंडिया में जो डाकघर है, पोस्ट ऑफिसेज हैं, उनका एक बहुत बड़ा नेटवर्क है। इफ आई एम करेक्ट, देश भर में 1,44,000 पोस्ट ऑफिसेज हैं और ये सारे post offices deep rural areas में, रिमोट एरियाज में भी हैं। तो वहां पे जो आर्टिसंस हैं, जो हैंडीक्राफ्ट बनाने वाले लोग हैं, जो छोटे एमएसएमईज हैं, उनके प्रोडक्ट को कैसे फॉरेन के मार्केट में ले जाया जाए। अब देखिए गवर्नमेंट कैसे करेगी, गवर्नमेंट जो पोस्ट ऑफिसेज के साथ डाकघर निर्यात केंद्र डेवलप करेगी, ठीक है। ये रिमोट एरियाज में होंगे, वहां पे जो भी आर्टिसंस हैं, जो एमएसएमईज हैं, अपना प्रोडक्ट यहाँ पे बेचेंगे। अब देखिए इंडिया के जो पोस्ट ऑफिसेज हैं वो फॉरेन कंट्रीज में भी हैं, जो इंडिया के एम्बेसीज हैं, कॉन्सुलेट्स हैं, वहां पे भी हैं। अब वहां पे क्या होगा कि यहाँ से प्रोडक्ट फॉरेन पोस्ट ऑफिसेज में जाएगा और यहाँ से सब जो फॉरेन मार्केट है वहां पे इसको बेचा जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि गवर्नमेंट ने जो एग्जिस्टिंग हमारा पैराफेरनेलिया है पोस्ट ऑफिस का, उसका उसको इस्तेमाल करके गवर्नमेंट जो लोकल रिमोट एरियाज में जो प्रोड्यूसर्स है छोटे छोटे गुड्स के, उनको कनेक्ट कर रही है एक्सपोर्ट मार्केट से, ठीक है। तो ये थी बात ई कॉमर्स की। दूसरी बात है कि मैन्युफैक्चरिंग बूस्ट करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया है। देखिए गवर्नमेंट ने अभी टेक्सटाइल पार्क शुरू किया है पीएम मित्रा के अंडर में। पीएम मित्रा के अंडर में गवर्नमेंट ने सात टेक्सटाइल पार्क्स को आइडेंटिफाई किया है। सेवन स्टेट्स में टेक्सटाइल पार्क्स को गवर्नमेंट इंप्लीमेंट करने जा रही है। ये टेक्सटाइल पार्क वन थाउजेंड एकर्स में होंगे और जितना भी टेक्सटाइल को लेकर वैल्यू एडिशन का काम है, चाहे वो वीविंग का हो, चाहे डाइंग का हो, मैन्युफैक्चरिंग का हो, ये सारी चीजें एक क्लस्टर में की जाएंगी और उनको लो कॉस्ट में लैंड भी मिलेगा, उनको सारी फैसिलिटीज वहां पे दिया जाएगा, इन्वायरमेंटल क्लियरेंस अच्छे से मिल जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि देखिए टेक्सटाइल सेक्टर की अगर हम बात करें तो टेक्सटाइल सेक्टर पेंडेमिक के बाद अभी रिकवर नहीं कर पाया है। पेंडेमिक के बाद काफी सारे सेक्टर्स रिकवर करेंगे, लेकिन टेक्सटाइल सेक्टर अभी तक रिकवर नहीं कर पाया है। इसी को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ने पीएम मित्रा स्कीम लाया कि टेक्सटाइल का, बेसिकली टेक्सटाइल का डेवलपमेंट मतलब कि हमारा जो टेक्सटाइल का एक्सपोर्ट है वो सिग्निफिकेंट एक्सपोर्ट है। इनफैक्ट टोटल एक्सपोर्ट का इलेवन परसेंट एक्सपोर्ट सिर्फ टेक्सटाइल्स का होता है। तो गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव ये है कि टेक्सटाइल सेक्टर के एक्सपोर्ट को दोबारा से रिवाइव किया जाए।
और जो भी जो भी ट्रेड पॉलिसी में इंसेंटिव्स हैं, जो भी फैसिलिटीज है, वो सब फैसिलिटीज दी जाएंगी टेक्सटाइल सेक्टर को, टेक्सटाइल पार्क्स को, ठीक है। इसी तरह से गवर्नमेंट ने डेयरी सेक्टर में जो एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन था अंडर, अंडर जो भी स्कीम से एक्सपोर्ट प्रमोशन के लिए, उसमें जो गवर्नमेंट का, जो डेयरी सेक्टर का, डेयरी एक्सपोर्टर्स का जो एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन था वो अब ऑब्लिगेशन को हटा दिया गया है। तो एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन को हटा दिया गया है। ऐसे ही जो ग्रीन टेक्नोलॉजीज हैं, ग्रीन टेक्नोलॉजीज मतलब कि जो ग्रीन हाइड्रोजन को डेवलपमेंट के लिए टेक्नोलॉजीज हैं, रेन हार्वेस्टिंग को लेकर टेक्नोलॉजीज हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो बैटरीज लगती हैं वो है। अगर इन सबकी हम बात करें तो इन सबके ऊपर एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन को कम कर दिया गया है। डेयरी सेक्टर में हटा दिया गया है, लेकिन बाकी जो ग्रीन टेक्नोलॉजीज हैं इनके ऑब्लिगेशन को कम कर दिया गया है। जैसा मैंने आपको पहले समझाया था कि स्कीम है export, export promotion of capital goods, इसमें जो कैपिटल गुड्स इंपोर्ट करते हैं मैन्युफैक्चरर्स अपने हम अपनी कैपेसिटी बढ़ाने के लिए, उनके ऊपर ऑब्लिगेशन ये होता है कि अगले छह साल में जितना कस्टम ड्यूटी आपने सेव किया है उसका छह गुना अमाउंट का एक्स्ट्रा एक्सपोर्ट आपको करना है अगले छह सालों में। लेकिन ये होता है एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन। इस ऑब्लिगेशन को ग्रीन टेक्नोलॉजीज के लिए कम कर दिया गया है और ये था इनिशिएटिव मैन्युफैक्चरिंग बूस्ट करने के लिए। और जो पहले जिन स्कीम्स में, जिन सेक्टर्स में अलाउड था एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन, और जो मैन्युफैक्चरर्स, जो एक्सपोर्टर्स एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन को मीट नहीं कर पाए हैं, उनके लिए one time amnesty scheme government लाई है कि जितना उनके ऊपर ऑब्लिगेशन था एक्सपोर्ट करने का, उतना एक्सपोर्ट उन्होंने भले ही ना किया हो, तो जितना गैप है उस उतने मीन्स जितना एक्सपोर्ट वो नहीं कर पाए हैं उसको कस्टम ड्यूटी दें यहाँ पे और उनको माफ कर दिया जाएगा। तो गवर्नमेंट एक वन टाइम एमनेस्टी स्कीम मिलाई है जिनका भी एक्सपोर्ट ऑब्लिगेशन फुलफिल नहीं हो पाया है, प्रोवाइडेड कि उनको कस्टम ड्यूटी भरना होगा, ठीक है। तो ये थी बात। अब देखिए इसका सिग्निफिकेंस क्या है। पहला सिग्निफिकेंस ये है कि बहुत ही डायनेमिक और रिस्पॉन्सिव है। गवर्नमेंट ने कहा है कि ये एक ओपन एंडेड स्कीम होगा, मीन्स कि इसमें कोई सनसेट क्लॉज नहीं है। जो Foreign Trade Policy 2015 में आया था वो 2020 तक ही उसको चलना था। गवर्नमेंट ने कहा था कि आगे हम फिर नया स्कीम लाएंगे, लेकिन ये कि कंसल्टेटिव मैकेनिज्म के थ्रू स्कीम बनाया गया है, ये ओपन एंडेड है, डायनेमिक है, जो करंट मार्केट सिचुएशन उसको ध्यान में रख के बनाया गया है इसको। और इसमें जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको और बढ़ा दिया गया है। फॉर एग्जाम्पल अब डिस्ट्रिक्ट्स भी एक इंपॉर्टेंट एक एक्टिव पार्टिसिपेंट्स हो गए हैं एक्सपोर्ट में। गवर्नमेंट ने जो टारगेट रखा है 2030 तक वो है 2 ट्रिलियन डॉलर्स का टारगेट, यानी कि अभी अगर हम मोर देन सेवन हंड्रेड, 700 बिलियन डॉलर्स का एक्सपोर्ट है हमारा गुड्स एंड सर्विसेज का, तो ऑलमोस्ट गवर्नमेंट, गवर्नमेंट उसको ट्रिपल करने जा रही है बाय द ईयर 2030, ऐसा गवर्नमेंट का टारगेट है।
फिर बात इसमें यह है कि अगर इस स्कीम को लेकर कुछ इश्यूज होते हैं तो इंडस्ट्री के फीडबैक से, एक्सपोर्टर्स के फीडबैक को ध्यान में रखते हुए इसमें कुछ एडजस्टमेंट मिडवे किए जा सकते हैं, ठीक है। तो न, इस नया स्कीम लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसी स्कीम को टाइम टू टाइम रिफॉर्म किया जाएगा। और जो चैलेंजेस एक्सपोर्ट मार्केट में मैंने आपको पहले ही बता दिए थे, इंडिया का एक्सपोर्ट कम हो रहा है, रिसेशन का थ्रेट है, और फिर बात यह है कि जैसे आईएमएफ ने कहा है कि जो एक्सपोर्ट का ग्रोथ है वो कम होने वाला है 2023 में। तो होपफुली जो ये पॉलिसी है, इस पॉलिसी जब इंप्लीमेंट हो जाएगी तो जो हमारा एक्सपोर्ट मार्केट है वो और एक्सपेंड होगा, हमारा एक्सपोर्ट और डाइवर्सिफाई होगा, चाहे हम प्रोडक्ट्स की बात करें चाहे एक्सपोर्ट मार्केट्स की बात करें, और जो हमारा टारगेट है उसको हम अचीव कर पाएंगे बाय द ईयर 2030। ये था हमारा discussion new foreign trade policy 2023 को लेके। Thank you very much.